हेलो दोस्तों, lucent rajasthan gk के डेली टॉप क्वेश्चन में आपका वेलकम है दोस्तों। तो ये वीडियो का 331वां पार्ट है दोस्तों। इससे पहले भी 330 पार्ट बनाए जा चुके हैं, वो भी आप चैनल पे जाकर देख सकते हैं। तो यहाँ डेली मिलने वाला आपको टॉप 50 क्वेश्चन मिलने वाले हैं, जो कि आने वाले राजस्थान के सभी परीक्षाओं के लिए काफ़ी उपयोगी साबित होने वाले हैं। तो सभी क्वेश्चन आपको रट लेना दोस्तों, बिल्कुल भी मिस नहीं करना इस वीडियो को, पूरा वीडियो देखना है। तो शुरू करते हैं दोस्तों आज का ये वीडियो। है छप्पन बेसिन किस नदी का प्रवाह तंत्र है? तो इसमें हमारा करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, माही नदी का प्रवाह क्षेत्र है छप्पन बेसिन। नेक्स्ट हमारा राज्य के कितने जिलों की अंतर्राज्यीय सीमा दो दो सीमावर्ती राज्यों से लगती है? तो इसमें हमारा करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, चार जिलों की सीमा लगती है। नेक्स्ट हमारा पूर्वी राजस्थान का कश्मीर नाम से विख्यात है। तो इसमें हमारा करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, अलवर विख्यात है। नेक्स्ट हमारा बेमेल युग्म को ज्ञात कीजिए। तो इसमें हमारा करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, अफीम की खेती में अग्रणी जिला सीकर है। ये ऑप्शन बिल्कुल गलत है, क्योंकि अफीम की खेती सबसे ज़्यादा चित्तौड़गढ़ जिले में होती है। इसके अलावा केवलादेव राष्ट्रीय उद्यान भरतपुर में स्थित है, बिल्कुल सही है। माही बजाज सागर बांध बांसवाड़ा में स्थित है, ये ऑप्शन भी बिल्कुल सही है। सेवन युक्त विस्तृत क्षेत्र जैसलमेर में स्थित है, तो ये ऑप्शन भी बिल्कुल सही है। नेक्स्ट हमारा राजस्थान को वर्तमान स्वरूप देने की प्रक्रिया कब शुरू हुई थी? तो इसमें हमारा करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, 18 मार्च 1948 के अंदर शुरू हुई थी। नेक्स्ट हमारा रेगिस्तान का जल महल किसे कहा जाता है? तो इसमें हमारा करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, बाटाड़ू का कुआँ बाड़मेर को कहा जाता है रेगिस्तान का जल महल। नेक्स्ट नंबर राजस्थान की आकृति कैसी है? तो इसमें हमारा करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, विषम कोणीय चतुर्भुज है राजस्थान की आकृति।
नेक्स्ट हमारा राजस्थान में छोटी काशी के नाम से प्रसिद्ध शहर है। तो इसमें हमारा करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी बूंदी शहर है, जो कि छोटी काशी के नाम से प्रसिद्ध है। नेक्स्ट नंबर राज्य के कितने जिलों की सीमाएं अंतर्राष्ट्रीय अथवा अंतर्राज्यीय सीमा से नहीं लगती है? तो इसमें हमारा करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी आठ जिलों की सीमा अंतर्राष्ट्रीय और अंतर्राज्यीय सीमाओं से नहीं लगती है। नेक्स्ट हमारा राजस्थान के किस जिले में सबसे बाद में सूर्योदय होता है? तो इसमें हमारा करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर डी जैसलमेर जिले में होता है। नेक्स्ट नंबर पाकिस्तान से लगने वाली अंतर्राष्ट्रीय सीमा का समाप्ति स्थल शाहगढ़ किस जिले में स्थित है? तो इसमें हमारा करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी बाड़मेर जिले में स्थित है शाहगढ़। नेक्स्ट नंबर राजस्थान में नवाबों की नगरी के नाम से विख्यात है। तो इसमें हमारा करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी टोंक विख्यात है नवाबों की नगरी के नाम से। नेक्स्ट नंबर शराब उत्पादन में राजस्थान का स्कॉटलैंड कहलाने वाला जिला है। तो इसमें हमारा करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी अलवर जिले को कहते हैं राजस्थान का स्कॉटलैंड। नेक्स्ट नंबर निम्न में से कौन सा उदयपुर संभाग में नहीं है? तो इसमें हमारा करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी भीलवाड़ा जिला उदयपुर संभाग में नहीं है। नेक्स्ट नंबर ग्रेट इंडियन बस्टर्ड किसे कहते हैं? तो इसमें हमारा करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी गोडावन को कहते हैं great Indian bustard. Next number Rajasthan का खजुराहो निम्न में से किसे कहा जाता है? तो इसमें हमारा करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी किराड़ू के मंदिरों को कहा जाता है राजस्थान का खजुराहो। नेक्स्ट नंबर राजस्थान में अंतर्राष्ट्रीय सीमा से जुड़े जिलों की संख्या है। तो इसमें हमारा करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर डी चार जिले अंतर्राष्ट्रीय सीमा से जुड़े हुए हैं। क्वेश्चन है जांगल प्रदेश की राजधानी का नाम है क्या था? तो इसमें हमारा करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर डी अही छत्रपुर था जांगल प्रदेश की राजधानी का नाम है।
नेक्स्ट नंबर हाड़ौती प्रदेश का हृदय स्थल है। तो इसमें हमारा करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए बूंदी हृदय स्थल है हाड़ौती प्रदेश का। नेक्स्ट नंबर राजस्थान राज्य की सर्वाधिक लंबी सीमा किस राज्य के साथ है? तो इसमें हमारा करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी मध्य प्रदेश राज्य के साथ है सर्वाधिक लंबी सीमा। नेक्स्ट नंबर राजस्थान का वह जिला जिसकी सीमा गुजरात व पाकिस्तान से मिलती है। तो इसमें हमारा करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए बाड़मेर जिला है जिसकी सीमा गुजरात के साथ साथ पाकिस्तान से भी लगती है। नेक्स्ट नंबर तीस मार्च उन्नीस सौ उनपचास को राजस्थान के इतिहास में क्या महत्व है? तो इसमें हमारा करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर डी उपरोक्त सभी, मतलब जनता का प्रतिनिधि राज्य का मुखिया बना। देश के एकीकरण में सरदार पटेल को अहम सफलता मिली, निरंकुश राजतंत्र की समाप्ति हुई। ये तीनों ही कार्य हुए थे 30 मार्च उन्नीस सौ उनपचास को। नेक्स्ट नंबर राजस्थान के किस जिले की सीमा अन्य जिलों की सीमा से सर्वाधिक स्पर्श करती है? तो इसमें हमारा करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी पाली जिले की सीमा स्पर्श करती है अन्य आठ जिलों से। नेक्स्ट नंबर राजस्थान राज्य के कुल क्षेत्रफल तथा कुल जनसंख्या का कौन सा जिला लगभग एक समान प्रतिशत अंश में रखता है? तो इसमें हमारा करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर डी सिरोही जिला रखता है। नेक्स्ट नंबर राजस्थान की प्रथम महिला विधायक थी। तो इसमें हमारा करेक्ट आंसर है option number B Yashoda Devi थी प्रथम महिला विधायक। नेक्स्ट नंबर किस झील का प्राचीन नाम देवाली तालाब है? तो इसमें हमारा करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी फतेह सागर झील का नाम है देवाली तालाब है। नेक्स्ट हमारा महाराणा प्रताप जयंती मेला हल्दी घाटी राजसमंद में कब भरता है? तो ज्येष्ठ शुक्ला तृतीया में भरता है। नेक्स्ट नंबर नर्मदा नहर परियोजना में राजस्थान का हिस्सा कितना है? तो इसमें हमारा करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी पॉइंट Point five zero M A F है राजस्थान का हिस्सा। नेक्स्ट नंबर, चंबल घाटी परियोजना मध्य प्रदेश व राजस्थान की संयुक्त परियोजना है, जिसमें कुल विद्युत उत्पादन का कितना मेगावाट विद्युत राजस्थान को प्राप्त होती है? तो इसमें हमारा करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, एक सौ तिरानवे मेगावाट विद्युत राजस्थान को मिलती है। नेक्स्ट नंबर, विष्णु की निर्गुण निराकार ब्रह्मा के रूप में उपासना का उपदेश किस संत ने दिया है? तो इसमें हमारा करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर डी, जाम्भोजी संत ने दिया है। नेक्स्ट नंबर, राजस्थान में भक्ति आंदोलन का केंद्र विट्ठल मंदिर कहाँ पर स्थित है, जो राज्य का एकमात्र विट्ठल मंदिर है? तो इसमें हमारा करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, ये सिरोही जिले में स्थित है। नेक्स्ट नंबर, बूंदी का जोध सिंह हांडा गणगौर की प्रतिमा सहित तालाब में डूबकर मर गया, तब से प्रसिद्ध है हांडो ले डूब्यो गणगौर। यह घटना कब की है? तो इसमें हमारा करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर डी, 1706 की ये घटना है। नेक्स्ट नंबर, मेवाड़ रियासत ने ईस्ट इंडिया कंपनी के साथ संधि 22 जनवरी 1818 में की थी। तो बताइए राजस्थान के एकीकरण के समय मेवाड़ का शासक कौन था? तो इसमें हमारा करेक्ट आंसर है option number B, Maharana Bhupal Singh थे मेवाड़ के शासक। नेक्स्ट नंबर, सवाई मानसिंह द्वारा स्थापित लाइब्रेरी कौन सी है? तो इसमें हमारा करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, पोथीखाना लाइब्रेरी है, जो कि उन्नीस सौ बावन में स्थापित की गई थी। नेक्स्ट नंबर, कितने सोपानों में सिरोही का राजस्थान में विलय हुआ? तो इसमें हमारा करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, दो सोपानों में हुआ था। नेक्स्ट नंबर, राजस्थान के एकीकरण में आई परेशानी के लिए भरतपुर धौलपुर की जनता की राय जानने के लिए किस समिति का गठन किया गया था? तो इसमें हमारा करेक्ट आंसर है option number C, Shankar Rao Dave समिति का गठन किया गया था। नेक्स्ट नंबर, राजस्थान के एकीकरण के संबंध में जो तथ्य सही नहीं है वह है, तो इसमें हमारा करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर डी, रियासतें जोधपुर बूंदी, धौलपुर करौली, जैसलमेर बाड़मेर थी। ये ऑप्शन गलत है। मांडलगढ़ दुर्ग भीलवाड़ा किस श्रेणी का दुर्ग है? तो इसमें हमारा करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, गिरी दुर्ग श्रेणी का दुर्ग है मांडलगढ़ दुर्ग। नेक्स्ट नंबर, निम्नलिखित में से राजस्थान से संबंधी आंकड़े जो सही नहीं है, तो इसमें हमारा करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, उनतीस जिला दूध संग्रहण केंद्र है। यह ऑप्शन बिल्कुल गलत है। इसके अलावा दस कृषि जलवायु जोन है, बिल्कुल सही है। तैंतीस आखेट निषेध जोन है, बिल्कुल सही है। छत्तीस जिला उद्योग केंद्र है, ये भी सही है। नेक्स्ट नंबर, वर्तमान राजस्थान की सबसे बड़ी आर्थिक योजना कौन सी है? तो इसमें हमारा करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर डी, भामाशाह योजना है सबसे बड़ी आर्थिक योजना। नेक्स्ट नंबर, 2016 के बजट में पहली बार किस योजना को शामिल किया गया था? तो इसमें हमारा करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, उदय योजना को शामिल किया गया था। नेक्स्ट नंबर, श्वेत क्रांति की शुरुआत 170 में की गई, तो बताइए भारत में अर्थ क्रांति की शुरुआत कब की गई थी? तो इसमें हमारा करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, 2016 में की गई थी। नेक्स्ट नंबर, सीता माता अभ्यारण्य किस जिले में स्थित है? तो इसमें हमारा करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, चित्तौड़गढ़ जिले में स्थित है। अगर ऑप्शन में चित्तौड़गढ़ की जगह प्रतापगढ़ जिला होता तो वो भी हम सही करते। नेक्स्ट नंबर, सर्वाधिक जनसंख्या घनत्व किस जिले में है? तो भरतपुर जिले में है। नेक्स्ट नंबर, किस किले के पास स्थित रेत का बड़ा टीबा हाथी टीबा कहलाता है? तो इसमें हमारा करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, कुचामन का जो किला है जो कि नागौर में स्थित है, इसके पास में स्थित टीबे को हाथी टीबा कहा जाता है। नेक्स्ट नंबर, निम्नलिखित में से दीप स्तंभ कहाँ पर स्थित है? तो इसमें हमारा करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, अर्थुना बांसवाड़ा के अंदर स्थित है दीप स्तंभ।
नेक्स्ट हमारा प्राचीन शिलालेख के अनुसार विंध्यावली किस जगह का प्राचीन नाम है? तो इसमें हमारा करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर डी बिजोलिया भीलवाड़ा का प्राचीन नाम है विंध्यावली। नेक्स्ट हमारा मेवाड़ के प्रतापी सिसोदिया राजवंश के महाराज सुरजन सिंह द्वारा शाहपुरा भीलवाड़ा की स्थापना कब की गई थी? तो इसमें हमारा करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी 1631 में स्थापना की गई थी। नेक्स्ट हमारा शूद्रक द्वारा लिखी गई प्राचीन भारतीय पुस्तक मृच्छकटिकम का विषय है। तो इसमें हमारा करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, एक धनी व्यापारी और एक गणिका की पुत्री की प्रेम गाथा है मृच्छकटिकम पुस्तक में।